नमबर फोर ये वीडियो एक अबैंडिन होस्पिटल की है जो आज से 20 साल पहले बंद हो गया था और फिलाल एक अर्बन एक्स्प्लोरर लुआन मैंडिस इस अबैंडिन होस्पिटल को इंवेस्टिगेट करने के लिए आए हैं ये पता लगाने की is it haunted or not लुआन अपनी क्र्यू के साथ इस होस्पिटल को एक्स्प्लोर कर रहे होते हैं और इसके मौर्ग मतलब मुर्दा घर की तलाश कर रहे होते हैं लुआन के मुताबिक मौर्ग ही एक ऐसी जगह है जहां paranormal activities उनके camera में record हो सकती है मौर्ग की तलाश करते हुए लुआन और उनका क्रू इस होस्पिटल के मेज जैसे hallway से confuse हो जाते हैं और कुछ लोगों के मुताबिक hall के इसी हिस्से में एक nurse के ghost को काफी बार देखा जा चुका है लेकिन लुआन और उनके क्रू को यहां किसी भी तरह की paranormal activity होने के संकेत नहीं मिलते और वो लोग उस हॉस्पिटल के सारे rooms के पास से गुजरते हैं ताकि वो उस हॉस्पिटल के मौर्ग तक पहुँच सके पर सड़नली कुछ ऐसा हुआ जब वो लोग उस हॉलवे से गुजर रहे थे तब एक shadow figure उनके सामने से काफी तेजी से भागता है और शायद लुआन और उनके क्रू को वो चीज दिखी गई जिसकी तलाश में वो लोग इस हॉस्पिटल में आये थे लेकिन गौर करने की बाद ये है कि लुआन और उनके दोस्तों के चलने पर हम उनके कदमों की आवाज सुन सकते हैं बट उस figure के इतने तेजी से भागने के बावजूद भी हम उसके footsteps के आवाज नहीं सुन पाते वॉल्यूम इन्हांस करने पर भी हम सुन सकते हैं कि हमें उस shadow figure के footsteps की आवाज नहीं आ रही है और एक बात जो वीवर्स को काफी हरान करती है कि इतनी रफतार से भागने के बावजूद भी उस shadow figure के पैरों के निशान महां की धूल बरी जमीन पर नहीं दिखते इतने खौफनाक evidence मिलने के बाद भी वो लोग दरे सहमे ही सही अपनी investigation को जारी रखते हैं और कुछी देर बाद वो लोग hospital के nursery area तक पहुँच जाते हैं जहां उन्हें और भी creepy चीज़े दिखती है जैसे कि एक छोटे बच्चे की crushed photo और उससे भी ज्यादा creepy दिवार पर टंगा किसी जानवर के ghost का सड़ा गला टुकडा जो कि शायद किसी ritual के offering के तौर पर लाया गया हो और जमीन पर देखने पर उन्हें खून की बूंदे हम एक इंसान को उल्टा टंगा हुआ देख सकते हैं जिससे देखकर लुआन और उनके दोस्त काफी डर जाते हैं लुआन और उनका क्रिव कुछी देर पहले यहां से गुज़रा बट उस रूम में तब कोई नहीं था लेकिन अचानक से ये figure वहां कैसे आ गया लुआन की इस investigation को पूरा देखने के लिए आप उनके YouTube चानल पर जाना बिल्कुल मत भूलिएगा पिछले कुछ वक्त पहले हमने popular live stream ghost hunter हसन बार बार की एक वीडियो को हमारे चैनल उपर feature किया था आज फिर हम हसन की एक और scary investigation से आपको रूबरू कराना चाहते हैं जहां हसन जौर्डन के बिहड में बसे एक खंडर घर को investigate करने आया है और बहां के लोगों के मताबिक ये जगा पर एक शैतानी जिनका साया है और अपनी इस investigation को हसन स्नाप चैट पर live stream करते हैं जहां पहले उनका पाला एक अजीब सी dark figure से पढ़ जाता है और फिर एक लोमडी के बच्चे से लेकिन जब हसन उस fans की और अपने camera को pan करते है वो mysterious figure वहां से गायब हो जाता है और कुछी देर बाद उन्हें उस जगा से काफी डरावनी चीखे सुनाई देने लगती है अजीब डार्क शकल वाली figure दरवाजे से जाक रही है और जैसे ही वो अंदर जाती है हसन उसका पीछा करते है और जब वो उस जगा पर पहुचते है वो अजीब सी figure वहां से गायब हो जाती है एक बार फिर वो अजीब शकल वाली चीज हसन को जाक कर देख रही थी और इस बार भी हसन उसे पूरी दरा capture करने में काम्याब नहीं हो पाते और अब हसन को धीरे धीरे डर का हिसास हो रहा है लिकिन अपने live stream viewers के लिए वो अपनी investigation को जारी रखते है और शक्राशिताव रिश्दी दराबत आओ अपन वो खौफ तारी करने वाली डरावनी चीखे और भी ज्यादा जोर से आने लगती है और जखमी हसन जब उस कमरे में पहुशते हैं हम देख सकते हैं कि वहाँ कोई नहीं है और जब हसन अपने जखम को देख रहे होते हैं वो डरावनी चीखे फिर से शुरू हो जाती है इस बार काफी करीब से अब हसन की हिम्मत जवाब देने लगी है लेकिन अपने लाइफ स्ट्रीम वीवर्स के लिए वो अपनी इंविस्टिकेशन को जारी रखने का फ्रैसला करते हैं और बस यहीं से चीजे एक नाइटमेर की शक्लिक त्यार कर लेती हैं बिसम लाइब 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 जब हसन उस खिड़की से बाहर देख रहे होते हैं उनके गर्दन पर कोई उन्हें कस के चाटा मार देता है और जब हसन कैमेरे में अपनी गर्दन पर लगी चोट को देखने की कोशिश करते है एक खौफनाग डार्क फिगर उनके पीछे से बाहर निकलता है और घबराय हुए हसन जैसे ही पीछे पलट कर देखते हैं वहाँ कोई नहीं होता और इस होरिफाइं इंसिडेंट के बाद हसन वहाँ से बाहर निकल जाते है क्या हसन ने अपने लाइफ स्ट्रीम में एक शैतानी जिन ये रूख को कैमेरे में कैप्चर कर लिया है या फिर बस आप हसन की इस इन्वेस्टिकेशन को उनकी यूट्यूब चैनल हसन बार बार पर जाकर देख सकते हैं ये वीडियो रेडिट यूजर ब्रिक वीम से ने एक सब रेडिट पर शेयर की थी जिसमें हम देख सकते हैं कि वो अपलोडर किसी अबैंडन हांटेड हॉस्पिटल को एक्स्प्लोर कर रहे है और अपनी इस एक्स्प्लोरेशन को रिकॉर्ड कर रहे है पहले जब वो एक बंद एमर्जेंसी रूम का दरवाजा खोल कर देखते हैं उन्हें वहाँ कुछ नहीं दिखता लेकिन जैसे ही वो उस रूम से बाहर निकल कर आगे बढ़ते हैं वो अपलोडर एक काफी क्रीपी चीज़ को अपने कैमेरा में रिकॉर्ड करने में कामियाब हो जाते हैं जब वो अपलोडर उस एमर्जेंसी रूम से निकल कर आगे बढ़ते हैं उन्हें एक अजीब आहर्ट महसूस होती हैं जिसे देखने के लिए जब वो पीछे पलट कर देखते हैं वो पूरी तरह शौक हो जाते हैं उनके इस घबराए हुई रियाक्शन को देखकर तो यही लग रहा है कि शायद ये वीडियो जेन्यों ही है क्या किसी के पास इसका कोई एक्स्प्लिनेशन है जाडियों में छुपकर रहने वाले मिस्सीरियस क्रियेजर से रिलेटेट बहुत सारी वीडियों हमने देख रही है लेकिन ये पर्टिकुलर वीडियो जिसे रेडिट पर रेडिट यूजर फोटेज फाइंडर 57 ने अपलोड किया है इस वीडियो को देखने से पहले मैं ये बता देना चाहता हूँ कि I don't know is it real or not और इस वीडियो के बारे में हमें ज्यादा कुछ नहीं पता और मैं बस इतना जानता हूँ कि ये फोटेज काफी स्केरी है बेसिकली इस वीडियो की शुरुआत में हम देख सकते हैं कि कुछ दोस्त मिलकर कैंपिंग के लिए आये हुए हैं और अपने कैंप में वो सब चिल कर रहे होते हैं लेकिन कुछी देर में हमें ये पता चलता है कि उनके ग्रूप की एक लड़की बहुत देर से गायब है और कुछी देर बाद उन्हें बाहर की जाडियों से अजीब चीखे सुनाई देने लगती है और जब वो पूरे दोस मिलकर उस ग्रूप में मर की तलाश करने जाते हैं उनके साथ एक काफी क्रिपी हाथसा हो जाता है 10 मिम्न तलाश आफ जेब जवाद के जुटे जावाँ oh fijn वाद what can a couple of people just come with me just to make sure we're good गचाली फालेक ए thing अलेक्स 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 झाल-दाइसまた ऱिटो यंस लुक कंए लुक को थे लुका बचा Okay, счит. Wait, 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 okay, be careful. Okay. Guys. Okay. उनकी दोस्त उस शेल्टर के पीछे उन जाडियों से बंदी हुई होती है और जब एक दोस्त उसके पास जाता है Suddenly एक क्रीपी क्रियेचर उनके पास काफी रफतार से भागा चला आता है उस creature को गौर से देखने पर हमें ये पता चलता है कि उस creature के at least 5 limbs है अगर आप इस clip से related कोई भी जानकारी रखते हो तो please हमें comment section में जरूर बताए झाल कर दो सकता है